मेरे प्यारे देश स्वासियों, पिछले कुछ महेनों से पूरे देश ने एक जूट होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है, उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है. आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है. साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्ति दर्भी दुनिया के जादातर देशों से काफी कम है. निश्टित रुप से एग भी व्यक्ति को खोना दुखत है लेकिन भारत अपने लाखों देशवाशों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है हमें बहुत ही जादा सतर्क रहने की जरूरत है हमें यह इध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है चहरे पर मास्क लगाना या गमचे का उप्योग करना दोगज की दुरी लगातार हाथ धोना कहीं पर भी थूंकना नहीं साव सफाई का पूरा ध्यान रखना यही हमारे हत्यार है जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं कभी कभी हमें मास्क से तकलीफ होती है और मन करता हैं कि चहरे पर से मास्क हटा दए बाचित करना शुरू करते हैं जब मास्क की जरूरत होती है जादा उसी समय मास्क हटा देते है ऐसे समय मैं आप से आगर करूँगा जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी फिल होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण केजिए उन नर्सों का स्मरण केजिए हमारे उन कॉरोना वारियर्स का स्मरण केजिए अब देखिए, वो मास्क पहन करके गंटों तक लगातार हम सब के जीवन को बचाने के लिए जुटे रहते हैं, आठ आठ दस दस गंटे तक मास्क पहने रखते हैं, क्या उनको तकलिब नहीं होती होगी? थोड़ा सा उनका स्मर्ण कीजिए, आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते, इसमें जराबी कोता ही न बरतनी है, न किसी को बरतने देनी है, एक तरब हमें कोरोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजक्ता और सतर्क्ता के साथ लड़ना है, तो दूसरी और कठोर मह पहनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई, जो भी कर्तवे हम निभाते हैं, उसमें गति लानी है, उसको भी नई उन्चाई पर ले जाना है, साथियों, कोरोना काल में तो हमारे ग्रामिन ख्षेत्रों ने पूरे देश को दिशा दिखाई है, गामों से स्थानिये नागरिको के ग्राम पंचायतों के अनेक अच्छे प्रयास लगाता सामने आ रहे हैं, जम्मू में एक ग्राम, त्रेवा ग्राम पंचायत है, वहाँ की सरपंच हैं बलबीर कौर जी, मुझे बताया गया कि बलबीर कौर जी ने अपनी पंचायत में 30 बेड का एक कौरंटाइन सेंटर बनवाया, पंचायत आने वाले रास्तों पर पानी की भवस्ता की, लोगों को हाथ दोने में कोई दिक्कत ना हो, इसका इंतजाम करवाया, इतना ही नहीं, ये बलबीर कौर जी खुद अपने कंदे पर स्प्रेपम टांक कर, वोलेंटेर्स के साथ मिलकर, पूरी पंचायत म आसपार के छेतर में सेनिटाइजेशन का काम भी करती है, ऐसी ही एक और कश्मीरी महला सरपंच है, गांदरवल के चोंटली वार की जैतुना बेगम, जैतुना बेगम जी ने ताई किया कि उनकी पंचायत कोरोना के खिलाब जंग लड़ेगी और कमाय के लिए अउसर भी प राशन बाटा, साथ ही उन्होंने लोगों को फसलों के बीच और सेव के पौधे भी दिये, ताकि लोगों को खेती में, बागवानी में दिक्कत ना आये, साथियों कश्मीर से एक और प्रेयर घटना है, यहां अनंतनाग में मिन्सिपल प्रसिडेंट है स्रिमान महम्मद इ उन्होंने अपने इलाके में सेनिटाइजेशन के लिए स्प्रेयर की जरूरत थी, उन्होंने जानकारी जुटाई तो पता चला कि मशीन दूसरे सहर से लानी पड़ेगी और किमत भी होगी 6 लाक रुपी है, तो स्रिमान इकबाल जी ने खुद ही प्रयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना ली और वो भी केवल 50,000 रुपीय में, ऐसे कितने ही और उदारण हैं, पुरे देश में, कौने कौने में, ऐसी कई प्रेयरे घटनाएं रोज सामने आती हैं, ये सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं, चुनोती आई, लेकिन लोगों ने उतनी ही ताकत स उसका सामना भी किया जुडे रहेगा आपके अपने चेरल विजापूर समय के साथ